तो फ्रेंट्स सब्जी तो आप बहुत बार खाये होंगे अर्लो और परवल की एक बार इस रेस्पी को मेरे तरीके से आप लोग बना करके देखिए जरूर पसंद आएगा बहुत ही यमी में लगती है तो चलिए आए देखते हैं इसे बनाना कैसे दिए यहां पर मैंने 8 पर परवल हमारी जल्दी से जब इसको फ्राइ करेंगे तो सौप्ट हो जाती है तो इस परवल को ऐसे ही पूरा हम थोड़ा थोड़ा करके छीलका निकलता है ज्यादा मोटा नहीं निकलता है बट इसको छील लेते हैं बहुत अच्छा रहता है तो इस छीलके को हम इसे उतार लेंगे चाकू की मदद से अब पूरी परवल को ऐसे ही हम छीलेंगे तो चलिए फ्रेंड्स हमारी परवल छील गई है अब इसको हम धूल लेते हैं तो परवल को यहां पर मैंने धूल लिया अच्छी तरह से तो परवल तो अकेले बनेगी नहीं पहले इसको हम काट लेते ह तो जैसे परवल हमेशा काटते हैं उस तरीके यह नहीं काटना है तुछ थोड़ा गोले से में काटना लगए जैसे बनानी है तो यह तो काटएगे भी तो ऐसे ही सारे परवल को काट लेते हैं अगर फ्रेंट्स मेरी यह रिस्पी आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज एक लाइक का बटन नीचे दिया हुआ है जरूर दबाईएगा प्रिंस यह हमारी परवल कट चुकी है यहां पर अकेले तो बने लहीं इसलिए मैंने यहां पर ले लिया है दो वालो उसको भी अच्छे से कटके दो लिया दोनों सब्जियों को इधर मैंने कडाई कुछ रहा दिया है और तेल हमारा हो गया है गरम तो यह परवल हमने जो कि चलिए इसको हम लोटो मीडियम फ्लेम पर जो है ऐसे आलट पलट की दो तरी मिनिट तक फ्राई करना है बहुत ज्यादा फ्रेंट्स फ्राई नहीं करना है थोड़ा से इसका कलर चेंज हो जागा हलका से शिकुड़ा ना जाती जैसे इस पॉम में देखिए हमारी परवल जो हच्छे से फ्राई हो चुकी है लगभाई 40 परसंट जो है कुख हो चुकी है तब इसको पूरा निकाल लेंगे थोड़ा सा टेड़ा कर देंगे तो इसमें जो एक्ष्ट्रा तेल हो निकल जाएगा तो जो हमने आलू कटकर कर रखा था उसे थोड़ा सा फ्राई कर लें तो इसमें दोनों को ही फ्राई करना है तो ऐसे ही अलू को भी पर्लू फ्राई कर लेंगे आलो को थुड़ा सा ज्यादा फ्राई करना है ताकि 60-70 पर्जयर्ट कूख हो जाए फ्राई के ही करते करते ही तो आलू भी हमारी हो चुकी है फ्राई प्रेंट्स देखिए इसका कलर अच्छे से चेंज हो चुका है तीसे भी हम ऐसे टेणहा करके ताकि तेल एक्ष्टा तेल उसमें रहे ना पूरा हम निकाल लेंगे जब आलू हमारी फ्राई हो चुकेगी अब हमने साले आलू को निकाल लिया है अब इसमें जो अक्ष्टा तेन थोड़ा ज्यादा वज्जा उसको निकाल लेंगे है तो हमको सबजी बनाने भरका तेल वच गया है तो आधा चिमच इसमें हमने डाला है जीरा आधा चिमच लैस्टं लाइसुन एक इंच अदरग दो तिन कली लैसून वारी वारी चॉप लिया है क्योंकि इस रेस्पी में क्योंकि यहां पर हम जो रेस्पी बना रहे हैं उसमें बारी कटा हुआ प्याज लैसुन और मिर्च रहे हैं तो नहीं ठीक रहेगा दिस जल्दी से शॉप् डाल दिये हैं इसको थोड़ा सा एक मिनद तक भून लेंगे और भूनते भूनते इसमें हलका सा जो है अब हम डाल देंगे पानी ताकि अच्छे से ये मारा मसाला भून जाए तो पानी डालके भी एक-दो मिनद तक इसको हो भूनेंगे ताकि या मार national में अच्छे से भुन जाएं roohada यह मसाले से लगका फोड़ते लहगता है तर दीफ़ावावल फ्रों एक फ्रिम दोनों कि दोनों को ही Mix करते हुए एक दो मिनद तक मिला लेंगे सारे मसाले और सब्जी को ताकि א। कि अच्छे से इसकी maj saking हो सके tut Maria कि देखें कि तने अच्छे से मसाला और सब्जी वारी कि कि मिल चुकी हैं कितने ही सुन्दर देखने में लग रही है अभी ही बहुत ही टेश्टी लगती है यह रेस्पी आप भी प्रेंट्स बना कर देखिएगा जरूर पसंद आएगा मैं तो यह कहती हूं जहां आप एक रोटी खाते हैं दो रोटी जरूर खाएंगे फ्रेंट्स यह यह सच्छी है यह ईसी है तो आच्यव में पानी डाल दिया अपनी एसवार स्वादा नमक डालने मैं पानी प्रेंड अपने अंजवार डालना आज वह बहुत पदला थे मस्लेश कहसा है तो फ्रेंड्स एक तो हमारी येश्पी बनके तयार है भस नो खाएं करें वर इ जी थैंक यू क्रेंट